Physical education with martial art. जैसे आप लोग जानते हैं कि मैंने एक MCQ सीरीज़ स्टार्ट करी है जिसके अंदर मैंने chapter first and chapter second जो ट्वेल्थ का है वो ऑलरेडी कर कर दिया है हम लोगों ने, ठीक है। अब जो है हम लोग जो मैं आपको नेक्स्ट जो चैप्टर है that is chapter third yoga and lifestyle, उसके MCQ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है thirty MCQ with will detail explanation, ठीक है, उनके एक्सप्लेन करके मैं आपको ये समझाने जा रहा हूँ, ठीक है। तो एक एक क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करते हैं, क्लियर my point. तो फर्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। फर्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, ठीक है, that is first, who give the who give this definition checking the impulses of checking the impulses of mind is yoga, ठीक है। तो ये डेफिनेशन आपकी जो दी थी पतंजलि, तो इसका आंसर ए होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंदर क्या है आपका कि which asana can be practice immediately after eating food, ठीक है। तो आफ्टर ईटिंग फूड के बाद हम लोग जो है एक आसन जो है हम लोग कर सकते हैं, that is D, vajrasana. Vajrasana जो है एक ऐसा आसन है जो इमीडिएटली आफ्टर ईटिंग फूड के जब हम लोग फूड इनटेक कर लेते हैं उसके बाद तुरंत बाद जो है हम लोग एक ही आसन है वज्रासन, वो हम लोग परफॉर्म कर सकते हैं। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन पे आ, आ जाते हैं हम लोग। इन हेस्टोटन, ठीक है, हेस्टोटन, इन हेस्टोटन हेस्ट मीन्स, ठीक है, हेस्ट मीन्स होता है आर्म्स। तो इसका मतलब क्या होता है कि हेस्टोटन एक कौन सा आसन होता है, इसके अंदर क्या होता है जो आपके जो आर्म्स है वो स्ट्रेच रहते हैं, ठीक है, अपवर्ड स्ट्रेच जो है अपवर्ड होते हैं। इस मीन्स आपके जो आर्म्स है वो स्ट्रेच अपवर्ड होते हैं और उसके बाद आप डायरेक्शन चेंज करते हो लेफ्ट साइड और राइट साइड वेज में, क्लियर है। तो आपका जो है थर्ड का सी इसका आंसर होगा। फोर्थ क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। इन संस्कृत त्रिकोण, त्रिकोण वर्ड मीन्स ट्रायंगल, ठीक है। तो आपका जो है फोर्थ का आंसर डी होगा, ट्रायंगल बोलते हैं त्रिकोण को, त्रिकोण आसन को ट्रायंगल भी बोला जाता है। नाउ फिफ्थ पे चलते हैं हम लोग। फिफ्थ में क्या है, bhujangasana is also called as bhujangasana जो हमारा lie down on a prone position, पेट के बल हम लोग लेटते हैं, ठीक है। और जो अपर बॉडी है वेस्ट से ऊपर वाली जो अपर बॉडी है उसको हम क्या है अपवर्ड रेज करते हैं, दैट इज कोबरा पोस्चर। तो फिफ्थ का आंसर जो है ए होगा, कोबरा पोस्चर। सिक्स्थ पे चलते हैं हम लोग। सिक्स्थ क्वेश्चन के अंदर क्या है आपका, सिक्स्थ क्वेश्चन, ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, आप लोग इनको राइट डाउन कर सकते हैं कहीं पर भी, ठीक है। ओके, सिक्स्थ के अंदर क्या है, this asana assist in releasing releasing trap digestive gas from the stomach and intestines, ठीक है। इट मीन्स जो भी आपकी जो स्टमक और इंटेस्टाइन है उसमें जो गैस जो है ट्रैप्ड हो जाती है, रिलीज़ करने में जो है प्रॉब्लम आती है, तो बाय डूइंग पवन मुक्तासन, पवन मुक्तासन के थ्रू वो गैस जो है रिलीज हेल्प रिलीज जो डाइजेस्टिव गैस है जो उसको रिलीज़ करने में हेल्प करता है। कौन करता है, पवन मुक्तासन। जो आपकी स्टमक और इंटेस्टाइन में गैस जो है ब्लॉकेज हो जाती है उसको रिलीज़ करने में कौन हेल्प करता है, पवन पवन मुक्तासन। तो सिक्स्थ का आंसर जो है बी होगा। नेक्स्ट आपका जो है सेवन्थ है। सेवन्थ के अंदर क्या है, In this asana the body takes shape of floating fish. जब भी आप फ्लोटिंग फिश अगर वर्ड आपका आता है तो इसका मतलब मत्स्य आसन है, बी। तो आपका सेवन का आंसर बी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। It resembles a dead body, मतलब डेड बॉडी की तरह दिखता है, कौन दिखता है? शवासन। शवासन आपका डेड बॉडी की तरह दिखता है, शो करता है, ठीक है। नाइन पे आप लोग नेक्स्ट जो क्वेश्चन है नाइन है, ठीक है। इसके अंदर क्या है, if B M I is thirty और हायर, अगर थर्टी है उसकी तो वो जो कौन सी कैटेगरी में आ गया, that is obese, obese category में आ गया। तो नाइन का जो है वो डी आंसर होगा, ओबीज कैटेगरी में। आपको जैसे मैंने लास्ट क्लास में बताया था 18.5 जो है आपका, अगर लेस देन 18.5 है तो आपका अंडर वेट कैटेगरी है, तो अगर नॉर्मल वेट कैटेगरी है तो 18.5 से लेकर, ठीक है, आपका 24.9 तक, 24.9 तक आपका नॉर्मल वेट कैटेगरी है। उसके बाद जो भी क्लासेज है वो आपकी ओवरवेट कैटेगरी में आ जाती है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग चलते हैं question number ten. The fundamental causes of obesity and overweight is, obesity overweight की कॉज मेन क्या है? Imbalance, imbalance between calories consumed and calories expended, ठीक है। अगर हम प्रॉपर डाइट को इंटेक कर रहे हैं, हम लोग फूड इंटेक कर रहे हैं एक्स्ट्रा अमाउंट में, इम्प्रॉपर जो है कैलोरीज को इंटेक कर रहे हैं, ठीक है, और हम उसको बर्न आउट नहीं कर रहे हैं, that means हमारे जो है ओबेसिटी ओवरवेट हो सकता है, ठीक है। तो ये हमारा टेन था। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट जो हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो है that is eleven, in which disease blood glucose और इन विच डिसीज, एक second, in the which disease blood glucose, blood glucose और blood sugar level are too high. तो ये किसके अंदर होता है? ये मेन होता है आपका डायबिटीज़ के अंदर। तो इलेवन का जो आंसर होगा वो होगा आपका बी, डायबिटीज़, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या है, which most of what we eat is broken down. जो भी हम लोग जो है खा रहे हैं जी, हम कोई भी डाइट इंटेक कर रहे हैं तो वो ब्रोकन डाउन किस में होती है? ग्लूकोज के अंदर। और आपको पता है कि प्रोटीन किसके अंदर जो है ब्रोकन डाउन होता है? अमीनो एसिड में, ठीक है। तो आपका जो प्रोटीन अमीनो एसिड में ब्रोकन डाउन होता है, और जो हम लोग कोई भी फूड इंटेक करते हैं, ठीक है, whenever we are doing, whenever we are eating like any kind of food, ठीक है, तो वो ग्लूकोज में जो है ब्रोकन डाउन होता है, क्लियर। सिर्फ एक प्रोटीन ही है जो अमीनो एसिड में ब्रोकन डाउन होता है, तो आप इसको ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा question number thirteen, thirteen very important question है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या है, which type of diabetes occurs during pregnancy. Pregnancy के दौरान कौन सी आपकी जो है डायबिटीज़ हो जाती है, ठीक है। उसका मेन रीज़न क्या है कि वो डायबिटीज़ होती है, दैट इज़ जेस्टेशन. जेस्टेशन आपकी है सी, ठीक है। जेस्टेशन इसका डायबिटीज़ जो है प्रेगनेंसी की ड्यूरेशन में होती है। वैसे आपको डायबिटीज़ बता दें, there are three types of diabetes, type one, type two और एक आपका जेस्टेशन भी होता है जो प्रेगनेंसी में होती है। बाकी टाइप वन और टाइप टू तो होती हैं डायबिटीज़, ठीक है। फोर्टीन पे हम लोग करते हैं, फोर्टीन नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो थर्टीन का आपका सी है, फोर्टीन आपका देख लीजिए कि which disease occurs when pancreas, pancreas आपका जो है is unable to make enough insulin, ठीक है। तो इनफ इंसुलिन कब प्रोड्यूस नहीं करती, और इंसुलिन कहाँ प्रोड्यूस होती है आपकी पेनक्रियाज में, जो बेटा सेल्स हैं, बेटा सेल्स होती हैं, बेटा सेल्स, ठीक है, वहाँ पर जो है पेनक्रियाज जो है इंसुलिन प्रोड्यूस करता है। तो आपकी जब वो नहीं होती, वो आपका कौन सा आंसर हो गया, तो फोर्टीन का जो आपका आंसर होता है डायबिटीज़, डायबिटीज़ के अंदर जो है इंसुलिन प्रोड्यूस नहीं होती है, ठीक है। तो insulin produce by the beta cells of the pancreas, ठीक है, which helps the body use sugar for energy, जो हमें जो है शुगर्स को एनर्जी में प्रोड्यूस और कन्वर्ट करती है। क्लियर है, फोर्टीन का आंसर, फोर्टीन का आंसर बी होगा। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है, symptoms such as coughing, wheezing, short, shortness of breath and और chest tightness are caused in patient suffering from, suffering from that is fifteen का आपका आंसर जो होगा सी, अस्थमा, जिसके अंदर आपकी जो है ब्रीथिंग कफिंग कंडीशन आ जाती है, आपकी सिम्टम्स हो जाता है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो जाता है, विजिंग होता है, ठीक है, और चेस्ट टाइट हो जाती है, दैट इज़ अस्थमा, अस्थमा के अंदर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं sixteen, triggers such as pollen dust can cause, dust can cause attack of asthma. इसके अंदर भी क्वेश्चन का आंसर जो है सिक्सटीन का डी है, क्वेश्चन का आंसर सिक्सटीन का डी है। सेवनटीन पे चलते हैं। सेवनटीन के अंदर क्या आपका दे रखा है कि the force of our blood, ठीक है, the force of our blood pushing against the wall, ठीक है, पुशिंग अगेंस्ट द वॉल, ठीक है, of our arteries is called, ठीक है, the force of our blood pushing against the wall of our arteries is called blood pressure, उसको ब्लड प्रेशर बोलते हैं। क्लियर है, तो सेवनटीन का आंसर जो है बी होगा, ठीक है। नेक्स्ट एटीन का आंसर क्या है, what is the consider, what is considered as normal blood pressure, blood pressure normal consider होता है वन ट्वेंटी टू एट्टी डी, तो एटीन का डी आंसर होता है। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, कहीं भी आप लोग इसको लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारा नाइनटीन जो क्वेश्चन आ जाता है, nineteen, the the asana which helps to increase the concentration power is are called as, ठीक है, ध्यानात्मक आसन, उसको ध्यानात्मक आसन बोलते हैं। इसको एक और एक और चीज़ भी बोलते हैं मेडिटेटिव आसन, ठीक है, मेडिटेटिव आसन भी बोलते हैं इसको। तो कंसंट्रेशन पावर को जो डेवलप करता है वो ध्यानात्मक आसन है। नाइनटीन का आंसर सी हो गया, ठीक है। ट्वेंटी पे चलते हैं, which of the following asana give a posterior structure to the spinal column, ठीक है, posterior stretch of the spinal column कौन करता है, पश्चिम उत्तानासन। इसके अंदर लार्ज जो एक्सटेंड ऑफ योर स्पाइन है वो आगे की तरफ फॉरवर्ड रहती है, तो इसका जो आंसर होगा पश्चिम उत्तानासन होगा, ठीक है। तो ट्वेंटी का आंसर बी है, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी वन पे चलते हैं, which asana is known as mountain pose, ठीक है, माउंटेन पोज किसको बोलते हैं आपको सबको पता है, पश्चिमोत्तानासन। ठीक है, तो 21 का सी आंसर होगा, पश्चिमोत्तानासन। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन चलते हैं 22 पे। नेक्स्ट 22 पे आसन, अ, जो क्वेश्चन है दैट इज, एक सेकेंड, हाँ इसके अंदर क्या है, which of the following can be a risk factor of diabetes. ठीक है, रिस्क फैक्टर ऑफ डायबिटीज़ का, अ, जो, अ, मेन रिस्क फैक्टर है डायबिटीज़ का वो क्या है, वो तो आप इसके अंदर जो आंसर लगाएंगे दैट इज़ ओबेसिटी। ओबेसिटी जैसी आपकी, अ, जो एक लेवल पे पहुंच जाती है जब आप जो है उसको प्रॉपर, अ, जो है एक्यूमुलेट नहीं कर सकते, जो आप फैट इनटेक कर रहे हैं उसको बर्न आउट नहीं कर सकते, तो उसके अंदर क्या है आपको डायबिटीज़ होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो 25 का ए होगा। ठीक है, ओबेसिटी। 23 में हम लोग देख लेते हैं, लास्ट, अ, 23 क्वेश्चन है, अ, 30 क्वेश्चन टोटल है हमारे, 23 देखते हैं। विच ऑफ द, एक second, which of the system of body is affected in asthma. तो अस्थमा में कौन सा सिस्टम इफेक्ट करता है सबसे ज़्यादा, वो है बी, रेस्पिरेटरी सिस्टम आपका जो है सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है आपके अस्थमा के अंदर। क्लियर है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन चलते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है 24, विच टाइप ऑफ हाइपरटेंशन। तो hypertension, which type of hypertension, एक second, which type of hypertension appear suddenly due to underlying condition. It means आप ये एक चीज़ देख लीजिए कि hypertension, types of hypertension two types होते हैं, एक होता है प्राइमरी, एक होता है सेकेंडरी। तो जो आपका प्राइमरी होता है इसेंशियल होता है, इट मीन्स हम सभी के अंदर हाई ब्लड प्रेशर होता है, ठीक है, एक नॉर्मल कंडीशन में, और उतना होना भी चाहिए। बट जो सेकेंडरी कंडीशन है वो आपकी अंडरलाइंग कंडीशन है, सडनली हो जाता है, ठीक है। तो ये सेकेंडरी जो है आपका हाइपरटेंशन इसका आंसर होगा, ठीक है, सेकेंडरी। तो 24 का ए है। क्लियर। 25 पे हम लोग चलते हैं। Which of the following is not a cause of obesity, not a cause of obesity. तो इसके अंदर जो कॉज नहीं है वो आपका क्या है, balance diet. Balance diet is not a cause of obesity, ठीक है। बाकी लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी, उससे भी आपको, अगर आप फिजिकल एक्टिविटी नहीं परफॉर्म करते हैं तब भी आपको ओबेसिटी हो सकता है, जेनेटिक रीज़न भी हो सकता है, साइकोलॉजिकल फैक्टर भी हो सकता है, बट बैलेंस डाइट के थ्रू आपका जो है ओबेसिटी, ये कॉज उसके अंदर नहीं आता, ठीक है। 26 में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। 25 का सी है, 24 का ए है। नेक्स्ट जो हमारा है 26, which of the following asana should be perform by curing obesity. तो ओबेसिटी को क्योर करने के लिए कौन सा आसन हम लोगों को परफॉर्म करना चाहिए, तो 26 का आंसर है त्रिकोण आसन, त्रिकोण आसन परफॉर्म करना चाहिए। क्लियर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं 27। 27 पे आप देख लीजिए, 27 which amongst this is a sitting asana, ठीक है। सिटिंग आसन कौन सा है इसमें, एक ही है जो सिटिंग आसन है, अर्धमत्स्येंद्रासन ए, 27 का ए, अर्धमत्स्येंद्र आसन जो है सिटिंग आसन है। बाकी अर्धचक्रासन आपका हाफ व्हील पोज होता है जो आप स्टैंडिंग पोजीशन में करते हो। पद जो है ये भी आपका स्टैंडिंग पोजीशन होता है। त्रिकोण आसन ये भी आपका जो है स्टैंडिंग पोजीशन होता है। क्लियर। तो इसके अंदर जो आंसर था 27 का दैट इज अर्धमत्स्येंद्रासन ए।
नेक्स्ट नेक्स्ट जो क्वेश्चन है विच ट्वेंटी एट क्वेश्चन है which asana is also known as upward facing bow pose. ठीक है, अपवर्ड फेसिंग बाउ पोज वो कौन सा आसन है आपका जो अपवर्ड फेसिंग बाउ पोज है? तो इसके अंदर हमारा जो आसन होगा दैट इज आपका ट्वेंटी एट का सी, चक्रासन इसका अपवर्ड फेसिंग बाउ पोज। ठीक है, तो चक्रासन इसका आंसर होगा ट्वेंटी एट का। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं question number twenty nine and thirty, thirtieth. Okay, twenty nine which asana is also known as diamond pose. Diamond pose किसको बोलते हैं हम? वज्रासन को। वज्रासन, वज्रासन को डायमंड पोज भी बोला जाता है। तो ट्वेंटी नाइन का बी है। थर्टीएथ का आपका क्या है? त्रिकोण आसन। त्रिकोण आसन must not be practice by person suffering from. तो कौन से पर्सन को नहीं करना चाहिए? जिसको लो बैक पेन हो, लो बैक पेन हो वो ये आसन परफॉर्म नहीं करेगा। ठीक है, तो इसके अंदर हमारा जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चन हमने आज किए हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो आगे इसको आगे फॉरवर्ड करिए ताकि बाकी बच्चों का भी बेनिफिट हो सके। Thank you for watching.